गीता का पहला श्लोक है, धर्म क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युयुत्सवः मामकाः पांडवाश्चैव किम कुर्वत संजया। धृतराष्ट्र संजय से पूछते हैं कि धर्म क्षेत्र और कुरुक्षेत्र में जो लोग समवेत हुए हैं, इकट्ठा हुए हैं, मेरे पक्ष के और पांडु पक्ष के लोग क्या कर रहे हैं? यह धृतराष्ट्र पूछते हैं। धृतराष्ट्र कौन? जो कि जन्मांध थे। धृतराष्ट्र का मतलब होता है धृत माने धारण करना, राष्ट्र माने संरचना। जिसने एक संरचना को धारण किया है, अर्थात मन। मन ने किसको धारण किया है? शरीर को, ह्यूमन बॉडी को। <clears throat> तो धृतराष्ट्र कौन हुआ? अंधा मन। संजय, संजय मतलब विवेक, क्योंकि अंधा मन कुछ देख नहीं सकता है, इसलिए संजय रूपी विवेक से पूछता है। धृतराष्ट्र बिना विवेक की सहायता से कुछ देख नहीं सकते, क्योंकि धृतराष्ट्र जन्मांध हैं। एक मन अंधी शक्ति होती है, तो वह अंधी शक्ति, वह अंध मन विवेक से पूछता है कि धर्म क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे, धर्म क्षेत्र और कुरुक्षेत्र। धर्म क्षेत्र क्या है? धर्म माने एक विशिष्टता और क्षेत्र माने एक एरिया, क्षेत्र माने एक संरचना। तो जहाँ धर्म घटित हो सकता है, जहाँ धर्म की संभावना हो सकती उसे कहते हैं धर्म क्षेत्र। धर्म कहाँ घटित हो सकता है? ह्यूमन बॉडी में, मनुष्य शरीर में, क्योंकि मनुष्य ही धर्म साधना कर सकता है, पशु नहीं कर सकता है। कहा गया है कि देवताओं को भी अगर धर्म साधना करना होता है तो उन्हें मनुष्य शरीर में आना पड़ता है। बहुत सारे देव योनियाँ होती हैं, वो जब मनुष्य तन में आते हैं, धर्म साधना करते हैं इस शरीर के माध्यम से, तब वह मुक्त होते हैं। तो धर्म क्षेत्र हुआ यह शरीर, कुरुक्षेत्र, कुरु माने करो, क्षेत्र माने प्लेस, एरिया, जहां जो भूमि यह कह रही है कुछ करते रहो, करो। तो कुरुक्षेत्र हुआ यह संसार, धर्म क्षेत्र यह शरीर, कुरुक्षेत्र यह संसार। धृतराष्ट्र अंधा मन, संजय विवेक। अब यह अंधा मन विवेक से क्या पूछ रहा है कि धर्म क्षेत्र और कुरुक्षेत्र में जो लोग समवेत हुए हैं, कौन लोग? मामकाह, मेरे पक्ष के लोग, और पांडवाश्चैव, पांडु पक्ष के लोग। तो धृतराष्ट्र के पक्ष के लोग अंधे मन, मन के पक्ष के लोग कौन हैं? धृतराष्ट्र के सौ पुत्र थे। तो जो मन है, मन हमारा दस इंद्रियों के माध्यम से काम करता है। और कहां काम करता है? भीतर और बाहर, और दस दिशाओं में काम करता है। तो यहां पर हम चूंकि आंतरिक संरचना की बात कर रहे हैं, इसलिए सिर्फ भीतर। तो मन दस दिशाओं में दस इंद्रियों के माध्यम से काम कर रहा है, इसलिए ten into ten is equal to hundred, सौ हो गए। यह हुए सौ धृतराष्ट्र के पुत्र, कौरव पक्ष। अब पांडु पक्ष कौन है? पांडु माने आत्मज्ञान, जिन्हें आत्मज्ञान प्राप्त हो जाता है। अहम ब्रह्मास्मि, मैं कौन हूं जो जान गया, अहम ब्रह्मास्मि, वह होता है पंडा। और जो इस रास्ते में चल रहा है, आत्मज्ञान के रास्ते में चल रहा है, उसे कहते हैं पांडे। अभी उत्तर भारत में बहुत सारे लोग पांडे कास्ट टाइटल लिखते हैं।
तो पांडव कितने थे? पांच। ये कौन है हमारे शरीर में? सबसे निम्नतम स्तर है। ये पांच जो पांडव हैं हमें निम्नतर से, नकारात्मक से सकारात्मक ऊर्ध्व दिशा की ओर ले जाने के लिए सहायक होते हैं। पहला सहदेव। सहदेव कौन? मूलाधार चक्र, पृथ्वी तत्व। उसके बाद नकुल, नकुल, कुल माने किनारा, ना जिसमें कोई किनारा नहीं, जल तत्व, स्वाधिष्ठान चक्र। अर्जुन, एनर्जी, कर्म शक्ति, मणिपुर चक्र, नाभि स्थान। अब आते हैं पवन पुत्र भीम, वायु तत्व, अनाहत चक्र। इसके बाद युधिष्ठिर, जो युद्ध में स्थिर हैं, विशुद्ध चक्र, हर समय एक समान है, जिनके मन की चंचलता समाप्त हो गई है, बिल्कुल शांत है। या पांच पांडव हैं और सौ कौरव। या जो सौ कौरव हैं, हमारा मन दस इंद्रियों के माध्यम से दस दिशाओं में जो घूम रहा है, भटक रहा है, काफी तेज चंचल है, भाग रहा है, दस दिशाओं की ओर ले जा रहा है, भोग की ओर ले जा रहा है, और पांडव इसे आत्मज्ञान की ओर ले जाना चाहते हैं। यह हमारे बीच में, हमारे मन में यह हमेशा संघर्ष चलता रहता है। कभी हम इसमें विजय प्राप्त करते हैं, कभी हमारी बुरी तरह से हार हो जाती है। यह जो महाभारत का युद्ध है, यह व्यक्तिगत लेवल में तो चल ही रहा है सभी के जीवन में, गांव में, शहरों में, नगरों में, देश में, विदेश में, सब जगह युद्ध चल रहा है, पूरे विश्व में। विद्या और अविद्या का युद्ध अनंत काल से चला रहा है और ये चलता चला जा रहा है। इसमें जो संजय की सहायता लेकर, बुद्धि विवेक की सहायता लेकर पांडु पक्ष में, धर्म पक्ष में, जो धर्म के पक्ष में रहता है, धर्म साधना करता है, वह जो विद्या शक्ति की मदद से, विद्या शक्ति की सहायता से धर्म के पक्ष में है, जो धर्म साधना करते हैं, उनकी विजय होती है। संघर्ष उन्हें भी होता है, घमासान युद्ध होता है, लेकिन उनकी विजय होती है। और जो कौरवों के पक्ष में हैं, विवेक की बात नहीं सुन रहे हैं, मन को छोड़ दिए हैं, अंधी शक्ति को, तो मन जो अंधी शक्ति है, जो अंधा मन है, यह हमें नीचे की ओर ले जाता है, गिराता है। और जब मनुष्य गिरता है तो उसे बहुत चोट लगती है, बहुत पीड़ा होती है, बहुत कष्ट होता है कि मैंने ऐसा क्यों किया, मैंने बुरे कर्म क्यों किए, मैं भी सत्य कर्म करता, मैं भी धर्म के पक्ष में होता, पांडु पक्ष में होता, कितना अच्छा होता। इसलिए साधक के जीवन में यह बहुत ही अनिवार्य होता है कि वो हर चीज को विवेक की सहायता से, विवेक से सोच समझ कर कोई भी कार्य करे, क्योंकि मन में समझने की शक्ति नहीं होती है, वह अंधी शक्ति है, एक फोर्स है, ब्लाइंड फोर्स, और बहुत तेजी से काम करता है। <clears throat> इसलिए वो गलत दिशा ही ले जाएगा, क्योंकि उसका स्वभाव होता है नीचे गिरना। साधक धर्म साधना के माध्यम से, सत्कर्म के माध्यम से धीरे धीरे ऊपर की ओर उठता है, तब उसकी जय होती है। यही मनुष्य का मेन कर्तव्य है।